नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel legal Sahaayta में। दोस्तों, आज हम डिस्कस करने वाले हैं मैट्रिमोनियल सीरीज़ का पार्ट टू। दोस्तों, जैसे कि पार्ट वन में आपने देखा था कि लड़के वाले जब ऑनलाइन वेबसाइट पे, मैट्रिमोनियल वेबसाइट पे लड़की का रिश्ता देखते हैं तो उन्हें किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। दोस्तों, आज इस पार्ट टू के अंदर हम डिस्कस करने वाले हैं कि यदि आप एक लड़के हैं और आप ओनली ऑनलाइन matrimonial साइट पर किसी लड़की के का रिश्ता देख रहे हैं अपने लिए, तो आपको किन बातों का ध्यान रखना चाहिए और किस बड़े महाफ्रॉड से बचना चाहिए। दोस्तों, अक्सर ऐसा होता है कि जब भी आप कोई लड़का ऑनलाइन matrimonial साइट पर कोई लड़की का रिश्ता देखता है तो वो कुछ भूलें भूल कर देता है, तो उन भूल से आपको बचना है। दोस्तों, अब मैं आपको बताता हूँ कि वो क्या चीज़ें हैं जिनसे कि आपको बचना है। दोस्तों, जब भी आप किसी भी लड़की से ऑनलाइन matrimonial sites पे इंटरेस्ट शो करते हैं तो सामने से भी आपके पास इंटरेस्ट को की एक्सेप्टेंस का मैसेज आता है। तो दोस्तों, ऐसे में आप उस लड़की से अपना सबसे पहले फ़ोन नंबर एक्सचेंज करते हैं, यहाँ तक कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन दोस्तों, प्रॉब्लम तब होती है कि जब आप उस लड़की से मिलने की बात करते हैं। दोस्तों, कोशिश करें कि सबसे पहले अगर आप किसी भी लड़की से जिससे कि जिससे आप शादी करना चाहते हैं या जिसका आपने प्रोफाइल ऑनलाइन matrimonial साइट पे लाइक किया है, इंटरेस्ट को एक्सप्रेस किया है, उससे आप पब्लिक प्लेस में मिलें। पब्लिक प्लेस जैसे कि कोई रेस्टोरेंट, कोई ऐसी जगह जहां पर कि पब्लिक गैदरिंग हो, कोई मार्केट हो या कोई ऐसे होटल का रेस्टोरेंट हो जहां पर कि पब्लिक ऑलरेडी हो और वहां पर सीसीटीवी कैमरे भी हों। दोस्तों, मैं ऐसा क्यों कह रहा हूं, क्योंकि मैं आपको बताना चाहूँगा कि कई ऐसे वाक़ये हुए हैं कि जहां पर लड़का जो है लड़की से अपनी प्राइवेट कार में मिलता है और इसी बहाने लॉन्ग ड्राइव पे चले जाते हैं, और बाद में वह लड़की जो कि फ्रॉड की मानसिकता से जिसने अपनी प्रोफाइल वहाँ पे बनाई हुई है, जो कि एक क्रिमिनल मानसिकता रखती है, और इस तरीके के गिरोह चलते हैं, अकेले ये काम नहीं करते, वो लोग एक गिरोह चलते हैं और आगे जाके लड़के के साथ लूटपाट भी हो जाती है। दूसरा वाकया बताता हूँ दोस्तों आपको, जब भी आप किसी matrimonial साइट में लड़की से मिलने की बात करते हैं तो कभी भी ध्यान रखिए, आप किसी भी होटल में मिलने के लिए एग्री नहीं होंगे। कभी-कभी आपको ऐसा लगता है कि लड़की बहुत ही ब्रॉड माइंडेड है और आपके बीच थोड़ी सी अच्छी सी बातें होती है, दोस्ती हो जाती है, शादी की भी बात हो जाती है और आप लड़की से होटल में मिलने की बात करते हैं। दोस्तों, कई ऐसे गिरोह भी देखे गए हैं जब आप होटल में लड़की के साथ मिलने जाते हैं और वो कुछ इस तरीके की वहाँ पर एक्ट हो जाते हैं कि जिनकी की वीडियोग्राफी भी कर ली जाती है और बाद में उन गिरोहों के द्वारा आपको blackmail भी किया जाता है या जा सकता है। साथ ही दोस्तों, कई ऐसी भी चीज़ें देखी गई हैं कि जब आप होटल में लड़की से मिलने के लिए रूम में जाते हैं और बाद में वह लड़की आपके खिलाफ बलात्कार के झूठे आरोप भी लगा देती है आपसे पैसा ऐंठने के लिए। तो दोस्तों, जब भी आप ऑनलाइन matrimonial साइट से अपने लिए कोई भी रिश्ता देखते हैं जिसमें आप किसी लड़की को देखते हैं तो आपको क्या करना चाहिए? दोस्तों, सबसे पहले आप पब्लिक प्लेस में मिले। दूसरा, आप लड़की के कोशिश करें कि उसके घर पे मिलें, अपने घर वालों को ले जाकर यह जानने के लिए कि जो लड़की जिसने आपका इंटरेस्ट को एक्सेप्ट किया है, क्या वह एक जेन्युइन लड़की है या नहीं है। दोस्तों, जब आप उनके घर पे जाएंगे, उनसे मिलेंगे, उनके परिवार वालों से मिलेंगे, तो एक अच्छा रिश्ता आपको ईजिली मिल सकता है और आप किसी भी तरीके के होने वाले बड़े फ्रॉड से बच सकते हैं। बिकॉज इस तरीके की मानसिकता वाले गिरोह मार्केट में बहुत एक्टिव रहते हैं और समय-समय पर आपने देखा होगा कि आप लोग जैसे न्यूज़ में सुनते हैं, टीवी पे देखते हैं कि इस तरीके के किसी बड़े गिरोह का भांडाफाड़ हो, भांडाफोड़ हुआ है, जो कि लड़कों को फंसाने के लिए इस तरीके की ऑनलाइन फर्जी प्रोफाइल बना के एक्टिवेट रहता है। दोस्तों, बाकी सारी चीज़ें सेम हैं। आप लड़की की एज को आ, वो का प्रूफ मांग सकते हैं, उनसे टेंथ की मार्कशीट मांग सकते हैं, उनकी जॉब से रिलेटेड उनके कंपनी का एड्रेस मांग सकते हैं, वहाँ वेरिफिकेशन कर सकते हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट दोस्तों दो, दोस्तों जो चीज़ है कि अगर लड़की सिंगल मैरिड मतलब सिंगल है, वो मैरिड नहीं है, तो आप आस पड़ोस में भी लोगों से उनके ये जांच पड़ताल कर सकते हैं कि क्या लड़की मैरिड है या नहीं है, ताकि आप किसी भी तरीके के होने वाले फ्रॉड से बच सकें। तो दोस्तों, ये था हमारे मैट्रिमोनियल सीरीज़ का पार्ट टू, जिसमें कि लड़कों को जब भी मैट्रिमोनियल ऑनलाइन साइट से किसी भी लड़की का रिश्ता देखते हैं तो किन बातों का खासा ध्यान रखना चाहिए ताकि आपके साथ कोई बड़ा फ्रॉड होने से बच जाए और आपको लाखों की या करोड़ों की चपत लगने से बच जाए। तो दोस्तों, इसी तरह जुड़े रहिए आप हमारे इस मैट्रिमोनियल सीरीज़ से। अब हम दोस्तों जल्दी लाने वाले हैं मैट्रिमोनियल सीरीज़ का पार्ट थ्री कुछ टाइम बाद। हमसे जुड़े रहिए दोस्तों, हमारे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट कीजिए। दोस्तों मिलते हैं जल्दी, धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद।